बिहार लोक सेवा आयोग ने शिक्षक नियुक्ति को लेकर दो चरणों में परीक्षा ली और सफल अभ्यर्थियों की बहाली भी की गई। तीसरे चरण की परीक्षा विभिन्न कारणों से रद्द कर दिया गया। हालांकि उस परीक्षा को लेने के लिए bpsc के स्तर से तैयारियां पूरी करने के साथ ही उसका शेड्यूल भी जारी कर दिया गया है। परीक्षा को लेकर सूबे के हजारों अभ्यर्थी इंतजार कर रहे थे। आयोग ने इंतजार की घड़ी समाप्त कर दी। आयोग के स्तर से परीक्षा का शेड्यूल जारी होते ही संभावित अभ्यर्थियों की चहलकदमी बढ़ गई। आयोग के अनुसार तीसरे चरण की रद्द परीक्षा 10 से 12 जून तक होगी। इसका रिजल्ट ठीक एक माह बाद 10 जुलाई को निर्गत किया जाएगा। गौरतलब है कि तीसरे चरण में शिक्षा विभाग ने सत्तासी हजार सात सौ चौहत्तर शिक्षकों की बहाली करने का निर्णय लिया। bpsc के स्तर से शिक्षक बहाली की परीक्षा का कैलेंडर जारी किया गया है, जिसके अनुसार अब हर साल शिक्षक बहाली के लिए परीक्षा होगी। कैलेंडर के अनुसार ये परीक्षा प्रतिवर्ष 24 अगस्त को होगी। इस तरह चौथे चरण में शिक्षक बहाली की परीक्षा 24 अगस्त को होगी और इसका रिजल्ट 24 सितंबर को आएगा। बताया गया कि चौथे चरण में सूबे में पचास हजार से अधिक शिक्षक बहाल होंगे। bpsc के शेड्यूल के अनुसार इस वर्ष प्रधान शिक्षक की बहाली का भी परीक्षा होगा। चालीस हजार दो सौ सैंतालीस प्रधान शिक्षक की बहाली होनी है। प्रधान शिक्षक के लिए 13 जून को परीक्षा होगी, जबकि इसका रिजल्ट 18 जुलाई को आएगा। प्रधानाध्यापक के सात सौ चौसठ पदों के लिए 14 जून को परीक्षा और 20 जुलाई को रिजल्ट घोषित किया जाएगा। इधर सिमुतल्ला आवासीय विद्यालय जमुई में बासठ शिक्षकों की बहाली होनी है। इसकी परीक्षा 23 जून को तो रिजल्ट 21 जुलाई को आएगा।